जिस बात का इंतजार था वह बात अब होने वाली है। जी हाँ, शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया में बीपीएससी शिक्षक वितरण में सेकेंड लिस्ट आने वाली है। सेकेंड रिजल्ट, बीपीएससी का सेकेंड रिजल्ट यानी Suplimentri Resutl आने वाला है और विभाग में सहमति बन रहा है। कितने सीटों पर, कितनों सीटों के लिए फिर से जो रिजल्ट आने वाला है और इसमें और कौन-कौन सी बातें हैं, कैसे यह सहमति बनी और उसके कारण क्या है और कब तक आएगा सेकेंड लिस्ट, मतलब बीपीएससी रिजल्ट का, बीपीएससी टीचर का Suplimentri Result कब तक आएगा, हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। नमस्कार, मैं हूं अभय कुमार, आप देख रहे हैं अपना प्यारा चैनल ठोकतंत्र। ठोकतंत्र के इस एपिसोड में हम शिक्षक समाचार लेकर आए हैं और जो बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है, जो मांग चल रही है कि बीपीएससी शिक्षक बहाली का सेकेंड लिस्ट यानी Suplimentri Result जारी किया जाए, क्योंकि बहुत सारी सीटें खाली रह गई है। तो कितने सीटों पर यह Suplimentri Result आने वाली है, अगर हम चर्चा करें, अगर हम बातों पर ध्यान दें, पिछले मैं वीडियो में जैसा बताया था, जैसे विपक्ष के नेता भी कह रहे हैं और जो अब तक खबरें सामने निकल कर आई है, उस हिसाब से लगभग सत्तर हजार सीटों का रिजल्ट आना चाहिए। लेकिन इसके पीछे बहुत सारे कारण हैं, कितने सीटों पर रिजल्ट आने वाली है उस पर बा-, बात बात चल रही है। लेकिन मैं पहले आपको बता दूं कि जैसे पहले मैंने बताया था कि सत्तर हजार सीटें खाली रहेगी, तो लोगों ने कहा था कि आप झूठ बोलते हैं भीड़ बढ़ाने के लिए। तो वही बात जीतन राम मांझी कर रहे, कह रहे हैं, सरकार के अंदर से भी ये बातें उठ रही है। मांझी ने तो यहां तक कह दिया कि बिहार के सिर्फ बीस हजार युवाओं को ही नौकरी मिली है, बाकी लोगों को नौकरी के नाम पर सिर्फ फर्जीवाड़ा हुआ है। कई रिजल्ट एक ही विद्यार्थी का तीन तीन तरह का रिजल्ट हो गया, one to five, nine to ten और टेन टू इलेवन, और ज्वाइन तो एक जगह करेंगे तो रिजल्ट तो एक ही व्यक्ति को हुआ, लेकिन उसकी गिनती तीन हुई। इस तरह से जीतन राम मांझी ने जो आंकड़ा दिया है, आंकड़ों की बात नहीं करेंगे, बहुत सारे चैनलों ने आंकड़ा दे रहा है। तो अब हम बात करते हैं कि आखिर जो खबर निकल कर आई है वो क्या आई है। तो सप्लीमे-, Suplimentri Result को लेकर शिक्षा विभाग और आयोग में सहमति बन गई है। नोट करने वाली बात है कि आयोग में सहमति बन गई। जैसा पहले Atul Prasad बोले थे कि अगर सरकार चाहेगी तो मेरे पास रिजल्ट तैयार है, हम सेकेंड लिस्ट जारी कर देंगे। अब जल्द ही जारी होगा शिक्षक बहाली के सप्लीमेंट्री का रिजल्ट। नियुक्ति पत्र के बाद जिलों ने फाइनली शिक्षा विभाग को सीटों का ब्यौरा भेजा है। जो सीटों का ब्यौरा है तो जिला शिक्षा विभाग को भेजा है। कुल एक लाख बीस हजार तीन सौ छत्तीस रिजल्ट के एवज में हजारों सीटें खाली रह गई है। जैसा कि पहले मैं बताया था कि अंतिम अंतिम दिन तक सिर्फ औरंगाबाद जिले से 22 परीक्षार्थी ऐसे निकले, 22 अभ्यर्थी ऐसे निकले जिनका डॉक्यूमेंट सही नहीं था। तो अब औपबंधिक नियुक्ति पत्र के लिए एक लाख दस हजार की ही सूची बनी थी, दस हजार सीटें उसमें भी कम किया गया था, एक लाख दस हजार की सीट बनी थी, सूची बनी थी। Atul Prasad ने कहा था कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में ही दस हजार के लगभग छट गए हैं, अयोग्य करार दिए गए हैं। और उसके बाद फर्जी और अयोग्य अभ्यर्थियों को बाहर होने पर लगभग दस हजार सीटें और खाली होंगी, तो दस दस बीस हजार हो गया। आप जोड़ते रहिए सीटें। वहीं कुल एक लाख ने ही लिया है औपबंधिक नियुक्ति पत्र। औपबंधिक नियुक्ति पत्र एक लाख, लगभग एक लाख जो अभ्यर्थी हैं लिया है। अंतिम रूप में इसमें भी बड़ी संख्या में अभ्यर्थी नहीं करेंगे ज्वाइन। अब तो औपबंधिक नियुक्ति पत्र ले लिए, लेकिन अगर उनको डर है कि जांच में पकड़ा जाएंगे तो फिर ज्वाइन नहीं करेंगे। बहुत सारे कारण है, किसी को दूसरे परीक्षा में भी हो गया है तो ज्वाइन नहीं करेंगे उसमें से। और अगले पांच दिनों तक बच्चे अभ्यर्थियों को ज्वाइन करने का विभाग करेगा इंतजार। बहुत बड़ा यह जानकारी निकल कर आया है, बहुत बड़ा अपडेट निकल कर आया है कि अगले पांच दिनों तक, पांच दिनों तक आयोग जो है से ज्वाइनिंग का इंतजार करेगा। पांच दिनों में अगर ज्वाइन नहीं करते हैं तो सीटें खाली मानी जाएगी। उसके बाद शिक्षा विभाग आयोग को भेजेगा रिक्तियां, रिक्तियों के आधार पर जारी होगा Suplimentri Resutl. लगभग बारह से पंद्रह हजार तक रिक्तियों के एवज में जारी हो सकता है रिजल्ट। जो शुरुआती खबर आ रहा है कि लगभग बारह से पंद्रह हजार रिक्तियों पर Suplimentri Result जारी हो सकता है। कुल एक लाख सत्तर हजार चार सौ इकसठ पदों, पदों के रिजल्ट के बाद बची रह गई है पचास हजार सीटें। पचास हजार सीटें खाली हैं, लेकिन बारह से पंद्रह हजार तक अभी जो शुरुआती जानकारी मिल रही है Suplimentri Result जारी होगा। दूसरे फेज में पचास हजार को किया जा रहा है एड। कम नंबर में से असफल अभ्यर्थियों को फिर मिलेगा पास करने का मौका। मेधा सूची के आधार पर जारी होगा रिजल्ट। रिजल्ट की संभावित तिथि को जल्द अपडेट किया जाएगा, मैं भी जल्द अपडेट करूंगा। तो यह बहुत बड़ी जानकारी निकलकर सामने यह आई कि विभाग सेकेंड लिस्ट के नाम पर धोखा देना चाहता है। विभाग जो है सेकेंड रिजल्ट, जो Suplimentri Result के नाम पे अभ्यर्थियों का जो गुस्सा है शांत करना चाहता है। हम आपको बता दें कि आज से जो बीपीएससी पास अभ्यर्थी हैं, जिन्होंने बीपीएससी क्वालिफाई कर गया है, आंदोलन शुरू कर चुके हैं। जो जानकारी मिल रही है पटना के गर्दनी बाग में लोग बैठ गए हैं, अब सरकार की चूल्हे हिलने लगी है। तो जल्दबाजी में 10 से पंद्रह हजार लोग रिक्तियों पर रिजल्ट जारी करके इस मामले को शांत करना चाहती है। अब अभ्यर्थियों के ऊपर है जिम्मेवारी कि आप अपना हक पूरा लेते हैं कि नहीं लेते हैं। विभाग के अनुसार ही लगभग पचास हजार सीटें खाली हैं, तो 12 से पंद्रह हजार सीटों पर ही इस रिक्तियों की ही दोबारा जो Suplimentri Result क्यों जारी किया जाए। जब Atul Prasad ने कहा था कि सेकंड लिस्ट, थर्ड लिस्ट हम सब जारी करेंगे जब तक वैकेंसी पूरा नहीं हो जाता है। और जीतन राम मांझी का जो एक तरफ जो आरोप है विचार करने वाला है, उन्होंने कहा कि बिहार के लगभग बीस हजार युवाओं को ही शिक्षक की नौकरी मिली है। उनका आंकड़ा भी बिल्कुल सही जा रहा है। खुद सरकार कह रही है कि बारह से चौदह हजार जो हैं बिहार के बाहर के लोग ज्वाइन किए हैं। बिहार के अंदर के लोग ज्वाइन करने की बात है तो चालीस हजार नियोजित शिक्षक जो पहले से शिक्षक थे वही फिर शिक्षक बन गए। दूसरी बात कि उसके बाद अयोग्य करार दिए जा रहे हैं। सरकार के अनुसार जो आंकड़ा प्रस्तुत किया जा रहा है अब तक बीस हजार अयोग्य करार दे दिए गए, तो बीस हजार, चालीस और बीस, साठ हजार उधर ही हो गया। और उसके बाद ऐसे भी अभ्यर्थी हैं जो तीन, तीन बार मतलब तीन तीन परीक्षा में, तीनों परीक्षा में पास कर गए हैं, तो वो कहीं तो एक ही जगह ज्वाइन करेंगे। ऐसे दस हजार से ज्यादा लोग हैं, तो दस हजार उधर जोड़ लीजिए, सत्तर हजार। और उसके बाद ये पांच दिनों का जो समय दिया गया है इसमें भी बहुत कम, बहुत कम, तो तीन से चार हजार लोग तो नहीं ज्वाइन करने वाले हैं, तो चौहत्तर पचहत्तर हजार। तो मांझी जी का आंकड़ा कहाँ गलत, कहाँ गलत है? एक लाख बीस हजार में चौहत्तर से पचहत्तर हजार सीटें जब खाली रह रही है, आप पूरा बड़ा आयोजन कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हम देश में अब तक आजादी के बाद से सबसे बड़ा नौकरी दी है, सबसे बड़ा सरकारी वैकेंसी दिए हैं। तो यह धोखा है, सिर्फ धोखा है। लेकिन बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है कि अब आयोग सेकेंड लिस्ट जारी करेगा। यह एक पहली जीत है। और बात हुई थी मेरी जो वकील हुए हाई कोर्ट के शिवनंदन भारती जी से आज ही बात हुई है, उन्होंने कहा है कि मैंने याचिका सबमिट कर दिया है याचिका, अगर वह स्वीकृत होता है तो फिर से अगर इस पे सरकार से हम इस रिजल्ट को खारिज करने की मांग करते हैं, नहीं तो जितने भी बीपीएससी क्वालिफाइंग मार्क्स ला चुके हैं अपने कैटेगरी में, सारे के सारे लोगों को नौकरी मिलनी चाहिए। एक से पाँच तक के लिए उनका सबसे ज़्यादा जोर है। एक से पाँच में ही लोग ठगे हुए महसूस कर रहे हैं, क्योंकि अपने अपने कैटेगरी में सारे लोगों ने क्वालिफाइंग मार्क्स ला लिया है, लेकिन उन्हें नौकरी नहीं मिली, कट ऑफ हाई कर दिया गया। तो दोस्तों अपना विचार, अपनी बात कमेंट में जरूर बताइएगा और इसी तरह से जानकारी लेकर हम आते रहेंगे, हर अपडेट के आपके समक्ष प्रस्तुत करते रहेंगे। आपने जो प्यार दिया है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एक बात और आपसे गुजारिश करना चाहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, जमकर कमेंट कीजिएगा। जो भी सरकार से कहना चाहते हैं आप कमेंट बॉक्स में कीजिए, हम उसको ऊपर तक पहुंचाने का प्रयास करेंगे। तो अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा, मिलते हैं अगले वीडियो में। और हम आपको बता दें, कैमरे के पीछे सृष्टि अब हमसे विदा लेते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।